क्या जंग के लिए तुम्हारे कार्टबोट की तलवारे तैयार हैं? हाँ, बेटी अमीर नहीं है लेकिन उसके पास बहुत सारे बढ़ी आइडियाज है चलो देखें कि कौन बेस्ट है पैसा हर चीज के लिए ज़रूरी है बच्चों, तैयार हो जाओ जल्दी ही सिर्फ मिस पिंकी की ही चलेगी यहां हर तैरां के बच्चे है बेटी और टिंकी किसी से नहीं ड़ती वाहा, नए शिकार कितनी प्यारी बेटी है वाउ, ये काम काफी तलचस्प होने वाला है खाली समय, क्या मैं बुक पढ़ लू? बेटी, ओ, काम का समय है क्या ये वाटर पिस्टल टूट केई है? जो भी हो, अब मैं इसे ठीक कैसे करूँ जब अप नया खिलोना बना सकते हो तो चिंता किस बात की? बोतल से? क्यों नहीं? तुम्हें बस कैप में कुछ छेट करने है लेकिन ये गन से बहतर कैसे हो सकता है? ऐसे? उपस, ये सप्राइस था अब मेरी बारी, मुझे वापिस दो लेकिन बेटी के पास बहतर आइडिया है पिंकी, हमें तुम्हारी मदद की जरुरत है मैं सुन रही हूँ हमला हे, तुम्हें ये नहीं करना चाहिए था मेरा मेकप कराब करके कोई नहीं बच सकता पिंकी के पास भी एक गन है और वो भी बहुत खदरनाक वाली और मैं डाब भागो मुझे भूक लगी है चिंता मत करो बच्ची हम तुम्हें अभी कुछ खिलाते है ठीक है, मेरी कुक बुक कहा है ये एक मास्टरपीस होने वाला है ठीक है तो बैटी को फ्रिट से जो भी मिलेगा वो उससे कुछ बनाएगी चलो काम पर लगे समान जगे पर है ग्रोश्रीस तयार है चलो शुरू करें खैर, ये होता रहता है हमें एपल का हेल्दियस पार्ट निकालना होगा ये देखो ये रही बैटी और उसकी फ्रोजन फिश बत किस्मती से फ्रिज में और कुछ पी नहीं था उसको इसे मेल्ट करना पड़ेगा लेकिन कैसे पहले ही हार्मान ली बैटी को मदद की ज़रूरत है और पिंकी के पास सब कुछ तयार है सोने का बर्गर कितनी बड़ी अट्रीट है ये खा लो अमेंडा सोने का बर्गर हाँ बैटी उसे किस चीट से सुप्राइस करने वाली है उसके ड्रिंक के लिए बड़ इसके लिए शुक्रिया अपने खाने के मज़े लो ये आइस क्यूब से फिश की बदबू क्यों आ रही है वो दिन भी क्या दिन थे अंगिनत कॉटन कैंडी अमीर बेबिसिटर के साथ हैंग आउट करना कितना मज़ेदार है काश आज उसकी बारी हो हे तुम अदास क्यों हो हाँ ये मज़ेदार था है ना कश बैटी भी ये चीज़े आफोर्ट कर पाती हाई अमेंडा लेकिन इसमें उदास होने वाली कोई बात नहीं है बिना पैसो के भी मज़े करने के बहुत तरीके होते हैं होर्स बैक राइट कैसी रहेगी चलो मेरे घोडे वी ये मज़ेदार है चलो होर्सी और होर्स राइट के बाद तुम तलवारों से लड़ाई भी कर सकते हो उप्स बैटी की कार्टबोर्ट की तलवार ने उसे हरा दिया अपनी जान बचा कर भागो लेकिन आखिर में दोस्ती ही जीतती है हमें मेकप बहुत पसंद है हम उसके बिना कहीं नहीं जा सकते मैं कैसे दिख रही हूँ ओ मेकप तुमारे मतलब की चीज नहीं है लेकिन ठीक है पिंकी से सही कर देगी ये लो बच्चे मेजिक वाइप्स गंदा मेकप हटा दो और वो अमीरों के मेकप में बदल जाता है वो हो हाँ ये टिशू सोने के जितने कीमती है और तुम भी नैनी पिंकी एक अचानक से निकले पिंपल से खतरनाक और कुछ नहीं है ओ नहीं मुझे नहीं जीना सब इस गंदे पिंपल की वज़े से क्या ये कोई परिशानी की बात है बेटी के पास इसका इलाज है कैबिज मास्क तुम इससे क्या करोगी इससे खाना है खैर लगबख खा ही लिया वैसे क्यों नहीं ये अच्छा है कैबिज में बहुत सारे विटामिन्स होते है मैट वैसे इसे किस ने बनाया मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा ये कितना आसान है बेटी बिनासा में लिए सब कुछ समझा देगी वो उसके लिए अपने उंगलियों का इस्तिमाल कर सकती है पर ये नमबर तो बहुत बड़े है और उसके उंगलियां कम पड़ रही है लेकिन ठीक है उसके पास पैर के उलियां भी है नहीं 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 प्लीज ये मत करो ये शोर कैसा है अब यहाँ से सब पिंकी संभालेगी ये क्या है मैट्स आसान है बहुत सारे पैसे लो अगर तुम हंडर्ड बक्स में और हंडर्ड बक्स टालोगी तो तुम्हारे पास 200 बक्स हो जाएंगे रुको, ये तो सही में आसान है अमेंडा ने आखिरकार सीख लिया अब तुम्हें पैसे कि इतने आते हैं ये अच्छा है अब तुम्हें मैट्स की और क्या जुरूरत है तुम कितने देर से अपने फोन में लगी हुई हो ये मुझे दो क्या अभी? नहीं, लेकिन बैटी को अपने बात मनवाना आता है ओ, क्या ये फ्लेश लाइट है? अब, गरीब बेबी सिटर कुछ करने वाली है क्या तुम ध्यान दोगी प्लीज? अगर यहाँ लाइट है तो तुम परचाईया बना सकती हो और थोड़ी सी परचाईयों से एक अच्छा सा शो बन सकता है वाउ, ये सुन्दर है परचाईयों का असली थेटर अमैंडा ने अपने जिंदगी में पहले ऐसा कुछ नहीं देखा और ये किसी भी आप से ज्यादा दिल्चस्प है तो तुम्हें ये कैसा लगा? बैटी, तुम बढ़िया हो मूवी? ये तो बोरिंग है ओ, पहले ही कुछ मत सोचो बोरिंग, ये मूवी कैसी है, यंग लेडी? ये बिकार, और बोरिंग है ओ, हाँ, तुम्हें डरावनी मूवी कैसी लगती है? ओ, हे भगवान, मेरे हिसाब से ये तुम्हें पसंद नहीं आई लेकिन अब मैं क्या चुनू? मेरे सब्र का बान तूट रहा है पिंकी, इतनी तेस्ट लिक मत करो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा मैं कुछ भी नहीं देख पा रही ओ, नहीं, मुझे नहीं पता कि अब मैं तुम्हें क्या दिखाऊँ ओ, क्या ये पॉपिट है? ये किसी भी मूवी से ज्यादा बहतर है मेरी कलेक्शन में बस यही नहीं है पेंकी, तुम अब तक की सबसे बेस्ट बेबी सेटर हो और चलो भी टीनेजर को बीजी रखने के लिए ड्रॉइंग सबसे बड़िया तरीका है शायद से हमें अपने खुद की आर्ट कैलरी खोलनी चाहिए तुम क्या कर रही हो बच्ची? वाउ, टिंकी को पेंटिंग के बारे में एक दो चीज़े पता है क्या मैं तुम्हें दिखाओ? मेरे पास सोने के पेंट का कैन पड़ा है चलो डॉलर का साइन बनाए वो हो और चेन ड्रॉइंग सही में बहतरीन है लेकिन अभी खत्म नहीं होई वुश और वो असली के बन जाते है कैसे? ये तुमने कैसे किया? ये सब जादूई पेंट का कमाल है तो क्या अमेंडा भी ये कर सकती है? हेई, ये जादू काम क्यों नहीं कर रहा? उप्स लगता है कि अब पिंकी के जाने का समय है ये कितनी गलत बात है क्या तुम इसे बेबिसिटिंग कहती हो? क्या यहाँ कोई है जिसको अमेंडा से ज्यादा सोटा पसंद है? वो एक सेकिंड के लिए भी कैन को नहीं छोड़ती ओ, ये तो खर्म हो गई ठीक है फिर हेई, कच्रा फेलाना गंदी बात होती है किस कोफर्ट पढ़ता है? लेकिन बेटी हार नहीं मानती क्योंकि तुम इसे रिसाइकल करके इससे कुछ और जुरूरी चीज़े बना सकते हो और कुछ पैसे भी कमा सकते हो वाउ लगता है उसने अपनी सोच बदल ली वो कैन से गाना बजाने में बहुत अच्छी है और वो उससे अच्छे पैसे कमा रही है मुझे यकीन नहीं हो रहा चला स्टोर चलें अब पता चला आंकी अपने पैसो से खरीदी हूई आइस्क्रीम ज्यादा स्वादिश्ट लगती है अगर मैं अपनी मॉम की टाइट्स ट्राइक करूँ तो कुछ होगा तो नहीं है ना मैं और स्टाइलिश लगूँगी उप्स इसकी फिटिंग जैसा मैंने सोच आता वैसे ही निकली कोई मेरी मदद करो मेरी मॉम मुझे मार डालेंगी चिंता मत करो नैनिस तुमें कुछ नहीं होने देंगी बस मार करकी मदद ले लो तिंकी के पास भी आइडिया है हम इन पर डायमेंड्स भी लगा सकते हैं हो गया वाओ ये कितने चमकीले है मैं यहां से जा रही हूँ बढ़िया टीम वक था बच्चों और बड़े सभी को पिलोफाइड पसंद है हेई ये गलत बात है जोश बढ़ता जा रहा है कौन जीतेगा ओ नहीं फिर से नहीं तक ये गा बड़ा राक्षस मदद करो क्या आपको हमारी नई कहानी पसंद आई आपको कौन सी नहीं पसंद आई बैटी या पिंकी हमें कमेंट में बताओ और वीडियो को लाइक करना न भूले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ट्रूम ट्रूम वाओ पर बेबी सिटिंग के मज़दार स्केचेश मिस ना करें